भागवत का वक्ता पोईट हो कभी भी रीडितम कवियों को भी तृप्त कर देने वाला कभी के शब्दों में संकेत छिपा होता है कभी संकेतित भाषा बोलते हैं साहित्य से भरी अलंकारों से भरी किसी से कहा चंदर मुखी इसका मतलब यह नहीं है चंदर महीं उसका मूँ हो गया इशारा है एक भागवत का आश्रे उपस्थित महापुरुष किसी भी तरह संकेत करता है उसका मूल लक्ष भागवत कि ही होता है ब्रम्हा शिव नारद खुद गोविंद दुनिया में कृष्ण से बड़ा कोई कभी होगा आपको मालूम है कथा सुनने इस पंडाल में सबसे पहले कौन आते हैं सबसे पहला आसन हमारे श्री ठाकुर्जी का लगता है जैसे भक्तों को भगवान की कथा रस देती है भगवान को भक्तों की कथा रस देती है वो उनकी कथा सुनते है भागवजी में कृष्ण की इतनी कथा नहीं है कृष्ण भक्तों की इतनी कथा है इसलिए ये कथा ठाकुर्जी को प्यारी है ये भगवद वांचा है भक्त वां बांचा ही नहीं है यह भगवद बांचा कल्पतरू है